आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello, the question is, दो एंटीनाज हैं जो कि वेव निकाल रहे हैं सेम फेज में ए और बी का, ओके, पॉइंट ए और बी पे, और इन दोनों के बीच की दूरी जो है वो 200 मीटर है, ओके। और इस रेडियो वेव का जो फ्रीक्वेंसी है वो फ्रीक्वेंसी 6 मेगा हर्ट्ज हमें दे रखा है। और रेडियो रिसीवर जो है मूव करता है out from the point A, point B से रेडियो रिसीवर जो है मूव करता है along a line perpendicular to the line connecting A and B। मतलब वो क्या कर रहा है, ये बी सी लाइन पे जा रहा है, तभी तो परपेंडिकुलर होगा इसके ए बी के, ये बी पॉइंट। अब और हमें at time, at any time distance from B will be there be a destructive interference. कोई ऐसा टाइम जहाँ पर ये बी पॉइंट पहुँच चुका होगा वहाँ पे हमारा डिस्ट्रक्टिव interference कुछ पॉइंट्स पे हमें बताने हैं जहाँ पर डिस्ट्रक्टिव interference बन रहा होगा। तो डिस्ट्रक्टिव interference होने का मतलब क्या होता है, इन दोनों का वेव जब इंटरफेयर कर रहे हो तो मिनिमा हमें सुनाई दे रहा होगा, ओके, मिनिमा इस रेडियो वेव का सुनाई दे रहा होगा, ओके। मिनिमा के लिए हम लोग जानते हैं कि पाथ डिफरेंस जो होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, odd number of two N minus one lambda by two के बराबर होना चाहिए पाथ डिफरेंस, अगर मिनिमा में सुनना है तो, ओके। अच्छा, इस पॉइंट पे मान लीजिए यहाँ से एक्स दूरी जाके आया है, तो यहाँ से हम लोग पाथ डिफरेंस निकालना चाहे तो क्या होगा, ये हो जाएगा 200 का स्क्वायर प्लस एक्स का स्क्वायर, ओके। ये दूरी तो ये हो गई और ये दूरी ये हो गई, तो इस दूरी में से ये माइनस कर दे तो पाथ डिफरेंस हमारा आ जाएगा, ओके। तो देखिए पाथ डिफरेंस लिख लेते हैं कैसा होगा। पाथ डिफरेंस होगा हमारा रूट ओवर 200 का square plus x square minus ये रूट के बाहर minus x equals to two N minus one lambda by two, okay. तो इसमें हमें आगे क्या करना है, हमें अब एक्स की अलग अलग वैल्यूज पता करनी है, एन की अलग अलग वैल्यू पे। एन की वैल्यू क्या क्या होगी, एन की वैल्यू 1 2 3 पे ऐसे पुट करते हुए अलग अलग एक्स पता करेंगे जहाँ पे मिनिमा बन रहा होगा, ओके। तो इसके लिए हम क्या करें कि एक्स को एक साइड कर लें और बाकी वैल्यूज़ को दूसरे साइड कर लें एन के टर्म में, ताकि हमें सॉल्व करना आसान होगा, आ, मतलब वैल्यू निकालना आसान होगा एन की वैल्यू रख रख के। तो उसके लिए एक काम करते हैं, एक्स को इधर भेजते हैं और ये रूट है उसको उधर स्क्वायर कर देंगे, तो इधर क्या आएगा 200 का square plus x square equals to इधर, और ये प्लस एक्स आया है उसका होल स्क्वायर है तो इसका स्क्वायर हो जाएगा टू एन माइनस वन का whole square lambda square by four, okay, plus x square. और क्या होगा, ये प्लस होने के प्लस इस कारण से प्लस टू, ये देखिए इससे टू और ये टू कटे जाएगा, लिख लेते हैं एक बार के लिए, ठीक है, ये x multiply into two n minus one इतना आएगा, ये टू कट जाएगा तो ये वैल्यू होगी, यहाँ से एक्स स्क्वायर ये कट जाएगा, ओके। तो आप देखो कि यहाँ पर क्या बनता है, यहाँ से हम एक्स लिख सकते हैं, इसको अगर इधर भेज दें तो, तो देखिए क्या एक्स आता है हमारे पास। एक्स हमारा जो होगा वो आ जाएगा कुछ इस तरह से कि 200 का square minus two n minus one का whole square, okay, into, into twenty का स्क्वायर, ओके, अपॉन में fifty into two n minus one, ये बन जाएगा, ओके। अब इसमें हम क्या करें कि अलग-अलग वैल्यू रखते हैं किसका, एन की। एन की वैल्यू वन रखें तो क्या आता है, एक्स की वैल्यू कहाँ पे जहाँ पर मिनिमम बन रहा होगा वो निकालना है हमें, तो एन इक्वल टू वन रख के और एक्स निकालते हैं तो वो आ जाता है हमारा, मान लीजिए इसे एक्स वन खा ले तो वो आ जाता है seven hundred eighty seven point five metre के बराबर। एन इक्वल्स टू टू रखें, ओके, तो वो कितना आ जाता है एक्स टू, वो आ जाता है हमारे पास 229 के बराबर, ओके, 229.0 मीटर के बराबर। और एन इक्वल्स टू थ्री रखें तो एक्स थ्री इक्वल्स टू आ जाता है हमारे पास 92.5 के बराबर, ओके। तो ये अलग-अलग वैल्यूज एक्स की रखने, एन की वैल्यू रखने पर अलग-अलग एक्स की वैल्यू ये हमारे पास आएंगे। सो, तो हमारा डिस्ट्रक्टिव जो होगा interference इस पॉइंट पे बी को आने के बाद होगा, यानी मिनिमम हमें सुनाई देगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।